हेलो फ्रेंड्स, आज की क्लास में हम सीखेंगे कि एक्सेल के दो ऐसे फॉर्मेट जो गाइज आपके लिए सबसे यूनिक होगा और सबसे ज़्यादा यूजेबल होगा। तो गाइज हम सीखते हैं कि एक शीट से डाटा को दूसरे शीट पे कैसे हम इजीली copy करें। तो गाइज जैसे हमने यहाँ पे सीरियल नंबर, आइटम, कॉस्ट और प्राइस ले रखा है। अगर हम चाहते हैं कि यहाँ से हम डाटा copy ना करें और फिर भी हम नेक्स्ट शीट पे इन डाटा को, प्रीवियस डाटा को इजीली copy कर सके, तो गाइज उसके लिए क्या करना है, जैसे मैंने यहाँ पे वही हेडिंग्स बना रखे हैं। जैसे मैंने यहाँ पे क्या करना है, सीरियल नंबर जैसे मुझे पिछले शीट की रिपीट करनी है, मुझे बार बार यहाँ टाइप ना करना पड़े, तो हम यहाँ से गाइज इक्वल टू लगाते हैं और शीट बैक शीट पे जाते हैं और यहाँ से अपने जो भी सीरियल नंबर लेना चाहते हैं, मतलब जहाँ से आपने स्टार्ट करना है और जितने डाटा है एंटर कीजिए। तो गाइज देखिए आप फर्स्ट पे जाएंगे और इसे ड्रैग कीजिए तो जो प्रीवियस एड्रेस है वो यहाँ पे रिपीट हो जाएगा 5 तक। गाइस क्योंकि मैंने यहाँ पे देखिए 5 तक ले रखा है तो 5 तक ही आ रहा है। अगर मैं इससे आगे ड्रैग करती हूँ तो ये 0 से आएगा, स्टार्ट होगा। अगर गाइस मैं इसको इंक्रीमेंट करती हूँ, जैसे आप यहाँ पे नंबर इंक्रीमेंट कर लेते हैं कंट्रोल के साथ, तो गाइस आप देख पा रहे होंगे यहाँ पे भी इंक्रीमेंट हो रहा है। तो जो भी आप वहाँ चेंजिंग करेंगे गाइस वो यहाँ पे चेंज हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट जो है वो है आइटम यानी प्रोडक्ट नेम। जैसे मैं इक्वल टू लगाती हूँ, प्रीवियस शीट पे मैं जो भी आइटम हमने नेम दिया सिलेक्ट कीजिए और एंटर कर दीजिए। आप इसे ड्रैग कीजिए गाइस, तो देखिए जहां तक हमने बनाया वहीं तक आएगा। उसके बाद हमारे 0 आने लगा, जैसे ABCD A और B है, ठीक है। तो गाइज उसी तरीके से अगर हम पिछले शीट पे देखते हैं तो वही है। अगर मैं इसको फिर इंक्रीमेंट या मैं रिपीट same करती हूँ तो गाइज वो नेक्स्ट शीट पे ऑटोमेटिक ऐड हो गया है। तो ये गाइज एक इजी मेथड है कि हम प्रीवियस लिंक को ऐसे लिंक क्रिएट करते कि प्रीवियस शीट पे कोई भी चेंजिंग हो तो नेक्स्ट शीट पे ऑटोमेटिक वो अपडेट हो जाए। तो गाइज ये बहुत हेल्पफुल होगा I think आपके लिए। ऐसे अगर हम कॉस्ट लेना चाहते हैं तो हम प्रीवियस शीट से कॉस्ट ले लेते हैं, एंटर कर लेते हैं और जहां तक आपने फिल किया होगा गाइज वहीं तक आएगा, उससे आगे हमारे ये 0 शो करेगा, ठीक है। अगर आप पिछले शीट में अपडेट करते हैं तो ऑटोमेटिक यहाँ पे अपडेट हो जाएगा। same गाइज अगर आप यहाँ पे प्राइस शो करना चाहते हैं तो गाइज आप यहाँ से प्राइस लीजिए और आप इसे अपडेट कर सकते हैं, ठीक है, जहां तक भी है। अब गाइस मैं एक ऐसा फॉर्मेट बताने वाली हूँ जो आपके बहुत काम आने वाली है। जैसे मैं चाहती हूँ कि शीट वन या सपोज 2, 3, 4 इन सब का फॉर्मेट एक जैसा और एक साथ कर ले हम, जैसे साइज, कलर, स्टाइल जो भी हम लेना चाहते हैं। तो गाइस आपको करना क्या है, अभी देखिए सबके फॉर्मेट्स अलग अलग हैं। अगर मैं एक जैसा फॉर्मेट रखना चाहती हूँ तो आप इन्हें सेलेक्ट कीजिए कंट्रोल के साथ। जैसे शीट 4 पे हमें प्रीवियस दो शीट पे और एडिटिंग करनी है तो कंट्रोल के साथ इन शीट को सिलेक्ट कर लीजिए। कंट्रोल होल्ड डाउन रख के आपको सिलेक्ट करना है गाइस। उसके बाद आप जो भी फॉर्मेट करते हैं, जैसे मैंने इन हेडिंग को सिलेक्ट किया, मैंने इन हेडिंग का बैकग्राउंड कलर सपोज येलो दे दिया, टेक्स्ट कलर सपोज मैंने यहाँ से रेड दे दिया है, मैंने साइज थोड़ा सा इंक्रीमेंट कर लिया है, ठीक है, मैंने अंडरलाइन भी कर दिया है।
और मैं गाइस थोड़ा सा साइज भी इंक्रीमेंट कर लेती हूँ, इन कॉलम के साइज इंक्रीज कर लिए। और सपोज मैंने इतने ही cells को जो भी मेरे इस शीट के अकॉर्डिंग है मैंने यहाँ से फॉर्मेट कर लिया है और बॉर्डर दे दिया। तो गाइज मैंने अभी इसे भी फॉर्मेट किया है शीट 4 पे। अगर आप शीट 3 पे जाएंगे तो देखिए इतना फॉर्मेट यहाँ पे भी हो चुका है। अगर मैं शीट 2 पे जाती हूँ गाइज तो देखिए इतना ही फॉर्मेट यहाँ पे भी हो चुका है। तो है ना गाइज ये मजेदार ऑप्शन कि हम एक साथ मल्टीपल शीट को एक साथ एक जैसे फॉर्मेटिंग कैसे कर सकते हैं। तो गाइज ये सिंपल दो ट्रिक्स हैं जो आपके बहुत काम आने वाले हैं और बहुत जल्दी आप डाटा एंट्री में अपने डाटा को कलेक्ट कर सकते हैं, फॉर्मेट कर सकते हैं, आपका टाइम सेव हो जाएगा गाइज। तो I think आपको ये वीडियो समझ में आई होगी। और गाइज इस वीडियो को आप लाइक एंड शेयर करना ना भूलें। और गाइज अगर न्यू वीडियो मेरे चैनल पे न्यू हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो गाइज अगर इससे रिलेटेड कोई सुझाव हो या आपको वीडियो कैसे लगी तो मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें। तो हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। आपके लिए इसी तरीके से मैं नई थिंग्स लेकर आऊँगी जो आपके बहुत यूजेबल होगा और आपके बहुत ही काम आएगा। तो guys thank you, thanks for watching.